Hey guys, welcome to AVVS classes powered by Sharma ji education. So class twelfth physics series यहाँ पे चल रही है जैसा कि आपको पता है, और यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं लगातार। अभी तक मैंने आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक के क्वेश्चंस में इलेक्ट्रिक फील्ड एंड चार्ज, और उसके बाद हमने electric potential, और अब जो है वो हम कैपेसिटर एंड कैपेसिटेंस के क्वेश्चंस को कवर करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और अगर आपका मन करे तो आप इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं चैनल को, और ज़्यादा मन करे तो वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और कैपेसिटर का क्वेश्चन अगर हम ले रहे हैं तो ये है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर वन, और ये कैपेसिटर चैप्टर नंबर टू का ट्वेंटी क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, क्योंकि जहाँ से कैपेसिटर स्टार्ट होता है। तो क्वेश्चन का स्टेटमेंट ये कह रहा है कि the energy stored in the electric field produced by a metal sphere is 4.5 joule. If the sphere contains 4 microcoulomb charge, its radius will be. तो इसकी रेडियस क्या होगी ये हमें बताना है। तो यहाँ पे बात किसकी कर रहा है, एनर्जी की बात कर रहा है। एनर्जी के लिए मैंने आपको तीन फॉर्मूले, जब हमने थ्योरी पार्ट कवर किया था तो वहाँ पे मैंने तीन फॉर्मूले आपको बताए थे। अगर आपको नहीं आते तो वो प्रीवियस लेक्चर देख सकते हैं, या फिर मैं आपको आपके यहाँ पे बता देता हूँ। तो कौन कौन से फॉर्मूले थे? पहला फॉर्मूला आपको याद होगा, u is equal to कितना था, हाफ सी बी स्क्वायर, ठीक है। सेकंड फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि q अपॉन सी अगर आप इसकी जगह रख देंगे, ठीक है, किसकी जगह, v की जगह, तो v is equal to, देखो q is equal to कितना होता है, सी वी होता है, ठीक है। तो c की जगह अगर आप q अपॉन we रख देते तो एक और फॉर्मूला मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, हाफ c की जगह रख दीजिए q upon v into v square, ठीक है। तो ये फॉर्मूला एक और मिल गया यहाँ पे, क्या, q v upon two, half q v. एक और फॉर्मूला यहाँ से मिल जाएगा, अगर आप इसकी जगह v की जगह कितना रख देंगे, v is equal to q upon c रख देंगे, तो एक और फॉर्मूला आपको मिल जाएगा। तो ये फॉर्मूलेज जो है वो आप खुद ही डेराइव कर सकते हैं। इन फॉर्मूले को डेराइव करने के लिए आपको कहीं और मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक फॉर्मूला लर्न करना है, बाकी के डेरिवेशन की हेल्प से, मतलब बाकी के बस, बस क्या करना है, पुट करना है, और बाकी के तीन फॉर्मूले आप लगा सकते हैं। तो क्यू अपॉन सी जब यहाँ पे लगाएंगे तो u is equal to कितना हो जाएगा, one upon two C into Q upon C square. तो यहाँ पे एक और फॉर्मूला मिल गया, हाफ कितना, क्यू स्क्वायर अपॉन सी, ठीक है, Q square upon two C. तो एक और फॉर्मूला यहाँ पे मिल गया। तो ये तीन फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए। अब यहाँ पे हम जो फॉर्मूला यूज़ करेंगे वो ये वाला यूज़ करेंगे, क्योंकि हमें गिवन क्या क्या है उसके अकॉर्डिंग हम चलते हैं। तो देखो हमें गिवन क्या क्या है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं गिवन है। सबसे पहली चीज़ हमें दे रखी है यहाँ पे यू ई, कितना दे रखा है, ये दे रखा है 4.5 जूल, ठीक है। उसके बाद चार्ज गिवन है, चार्ज कितना दे रखा है, four into ten to the power minus six coulomb, क्योंकि फोर माइक्रो कुलम है तो four into ten to the power minus six coulomb हम लिख लेते हैं। उसके बाद हमें जो गिवन है वो क्या गिवन है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं दिस इज जो वैल्यू गिवन है।
दो चीज़ें अगर गिवन है तो तीसरी हम आराम से निकाल ही सकते हैं, इसी फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देंगे। तो हमें क्या मिलेगा देखो, समझते हैं इसमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो फिर इसमें आ, करना क्या है। तो ये हो जाएगा यहाँ पे four point five U is equal to half Q square upon C, ये फॉर्मूला लगाएंगे तो हाफ क्यू स्क्वायर यानी कि four into ten to the power minus six का स्क्वायर और अपॉन सी कितना है वो हमें निकालना है। सी इज इक्वल टू हो जाएगा फोर यानी कि sixteen into ten to the power minus twelve upon two into four point five, यानी कि ये हो जाएगा sixteen upon nine into ten to the power minus twelve. ठीक है, तो सी की वैल्यू यहाँ पे ये निकल के आ गई। अब हमें फॉर्मूला पता है सी इज इक्वल टू कितना होता है, four pi epsilon naught into R. तो हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर सकते हैं, आर निकालना है तो आर इज इक्वल हो जाएगा one upon four pi epsilon naught to C. तो यहाँ पे पुट कर देंगे nine into ten to the power nine और ये हो गया sixteen into ten to the power minus twelve upon nine, nine से नाइन कैंसिल हो गया और ये हमारे पास जो आ जाएगा वो आ जाएगा R is equal to sixteen into ten to the power minus three metre. मतलब ये जो आंसर होगा वो कितना होगा, तो ये जाएगा सिक्सटीन मिलीमीटर। ठीक है, तो ये रेडियस हो गई। अब इसमें देखो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो सिक्सटीन मिलीमीटर ऑप्शन थ्री यहाँ पे करेक्ट है। Okay, hope it's clear to you. ये वाला आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हैं कि किस तरीके से ये सॉल्व हुआ है। वैसे बहुत ईजी है, आपको फॉर्मूला याद रखना है। फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है U is equal to half C V square. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, ये कह रहा है कि ये system of three charges are placed as shown in figure. If capital D is so greater than small d, the potential difference, potential energy of the system is best given by. Potential energy हमें इस सिस्टम की निकालनी है। इसके लिए हम क्या करेंगे, देखो हमारे पास फॉर्मूला होता है, इसके लिए सिंपली आपको फॉर्मूला पहले याद रखना है। तो वो फॉर्मूला अगर आपको पता है तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, क्या फॉर्मूला होता है, ये है U is equal to minus K Q Q upon R. ठीक है, यहाँ पे के क्या है, यहाँ पे कांस्टेंट होता है जिसकी वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught and Q and Q जो है वो यहाँ पे चार्जेस हैं, आर जो है वो डिस्टेंस है। तो यू अगर हम निकालेंगे यहाँ पे तो कितनी हो जाएगी, minus K Q Q upon distance कितनी है, डी है, और यहाँ से कितना हो जाएगा minus K Q square upon D. ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी जो होगी वो इंटरेक्शन की कितनी होगी, तो यहाँ पे potential energy of the dipole ये यहाँ पे लिख देते हैं इटसेल्फ।
और ये वाली जो एनर्जी हम निकाल रहे हैं वो निकाल रहे हैं potential energy of charge interaction. तो ये कितना मिलेगा, U I is equal to minus K Q upon D square into Q into D, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, टोटल निकालेंगे। टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी U S plus U I, मतलब ये हो गया आपका minus Q K Q square upon D minus K Q Q D upon capital D square. तो ये हो जाएगा आपका minus K Q square upon D plus Q Q D upon D square, ठीक है। तो ये टोटल क्या हो गई आपकी पोटेंशियल एनर्जी हो गई। उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा। इसमें अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और क्वेश्चन नंबर जो 22 है वो क्या कह रहा है, देखो, a fully charged capacitor has the capacitance C, it is discharged through a small coil of reflective or resistance wire embedded in the thermally insulated block of specific heat capacity S and mass m. If the temperature of the block is raised by del T, the potential difference V across the capacitance is. तो पोटेंशियल डिफरेंस हमें निकालना है across the capacitance. Let's see, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, देखो U is equal to हमें फॉर्मूला पता है हाफ सी बी स्क्वायर होता है, ठीक है। U is equal to कितना होता है, हाफ सी बी स्क्वायर। तो यहाँ से हमें अगर हीट चाहिए तो हीट के लिए फॉर्मूला जो हम यूज़ करेंगे वो हो जाएगा H is equal to M S del T, ठीक है। तो ये स्पेसिफिक हीट का फॉर्मूला आपको याद होगा। तो डेल टी जो है वो क्या है, चेंज इन टेम्परेचर है, तो ये हो जाएगा half C V square is equal to M S del T. तो ये हो जाएगा V square is equal to two M S del T upon C. यहाँ से वी निकाल लो, ये स्क्वायर रूट में हो जाएगी सारी value two M S del T upon C, ठीक है। तो ये क्या आ गया, ये जो पोटेंशियल है, पोटेंशियल की वैल्यू यहाँ पे इतनी निकल के आ गई। अभी यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन में कुछ दे रखा है या नहीं दे रखा है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, देखो two M S del T upon C square root, यानी कि ऑप्शन 4 यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 है आपकी स्क्रीन पर, ये कह रहे हैं कि capacitance in farad of a spherical conductor with radius 1 metre. अगर 1 मीटर की रेडियस है तो उस स्फेरिकल कंडक्टर की जो कैपेसिटेंस है या कैपेसिटर, अ, वैल्यू होगी वो कितनी होगी। तो C is equal to formula होता है स्फेरिकल कंडक्टर के लिए 4 pi epsilon naught into R. यहाँ पे वैल्यू लगा दीजिए तो 1 upon four pi epsilon naught की वैल्यू nine into ten to power nine होती है, तो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू होगी one upon nine into ten to power nine, और आर की जगह 1 पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा आपका, अ, zero point one one into ten to the power minus nine, और इसको हम लिख सकते हैं one point one two ten to the power minus ten farad. Okay.
ये चेक कर लीजिए, ये वैल्यू 1.1 point one into ten to power minus ten farad, ये वैल्यू आपकी इसमें मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं और क्वेश्चन नंबर 24 ये है। इसमें क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इसका स्टेटमेंट मैं एक बार पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन का स्टेटमेंट है, कह रहा है कि figure shows the network of capacitor where the number of indicates capacitor in microfarad, the value of capacitance C if the equivalent capacitance between the point A and B is to be 1 microfarad. तो यहाँ पे हमें C की वैल्यू निकालनी है अगर इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस यहाँ पे 1 माइक्रोफैराड का है। बहुत ईजी है, देखो ये दोनों सीरीज में है, फिर इसके साथ में पैरेलल हो जाएंगे, ये दोनों पैरेलल में है, फिर इसके साथ सीरीज में हो जाएंगे, फिर ये दोनों, ये जो भी आएगा निकल के तो ये दोनों सीरीज में होंगे, फिर इसके साथ में पैरेलल में हो जाएंगे, और फिर ये दोनों क्या हो जाएंगे, सीरीज में हो जाएंगे, उसके बाद आराम से हम निकाल लेंगे। अभी आपको समझ में नहीं आएगा मैंने क्या कहा, तो एक बार मैं आपको समझा देता हूँ। देखो जो ये 6 और 12 वाले कैपेसिटर है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, तो देख लीजिए एक बार, ये जो 6 और 12 ये दो माइक्रोफैराड के जो कैपेसिटर हैं, ये दोनों क्या होंगे, सीरीज में है। तो सीरीज में होने की वजह से इसको हम जब लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, देखो इसको मैं सी डैश लिख देता हूँ और सी डैश इज इक्वल हो जाएगा six into twelve upon six plus twelve, मतलब कितना हो गया six into twelve upon six plus twelve is eighteen, छः तीन अठारह, तीन चौक बारह, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी आ गई, 4 आ गई। अब ये जो 4 है वो 4 के साथ में क्या हो जाएगा, पैरेलल में हो जाएगा। तो पैरेलली जब हम इसको कनेक्ट करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, तो ये आ जाएगा आपके पास, ये पहले तो हम इसका नेटवर्क जो है वो बना लेते हैं और जो नेटवर्क बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। तो बना देता हूँ मैं, ये हो गया सी, यहाँ पे ये हो गया 1, इसके बाद क्या था, यहाँ से यहाँ पे था 4 और फिर यहाँ पे एक और कैपेसिटर ये इस तरीके से जोड़ दिया हमने, फिर यहाँ से एक कैपेसिटर निकला हुआ था 8, यहाँ पे था 4, फिर यहाँ से नेटवर्क बी, ठीक है। ये 4 आ गया था, ये भी 4 आ गया था हमारा, ये यहाँ पे 1 की 1 था। अब यहाँ पे देखिए ध्यान से कि ये वाला जो है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, ये दोनों क्या है, पैरेलली कनेक्टेड है। तो पैरेलल जब कनेक्टेड होते हैं, पैरेलली कनेक्ट कनेक्शन होता है, तो हम सीधे लिख सकते हैं सी टू लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, C two is equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर प्लस फोर, मतलब ये हो गया 8, ठीक है। यहाँ पे ये वाला जो नेटवर्क था पीछे वाला, ये वाला, ये दोनों क्या थे, पैरेलली कनेक्टेड थे, कनेक्टेड थे, तो ये 2 और 2 कितना हो गया, 4 हो गया, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे डायरेक्ट 4 लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा ये जो है 4 इसीलिए आया है। तो यहाँ पे ये दोनों अब सीरीज में हो जाएंगे, तो ये दोनों सीरीज में अगर है तो इसको सी थ्री लिख देता हूँ, तो ये हो जाएगा eight into four upon eight plus four, तो हो गया eight into four is.
ऐसी रहने देते हैं और eight plus four is twelve, तो चार तिया बारह, तो ये आ गया एट अपॉन थ्री। अब जो नेटवर्क बनेगा वो नेटवर्क कुछ ऐसा बनेगा, यहाँ पे सी है, यहाँ पे वन माइक्रोफेरेड है, सी एंड वन, यहाँ से निकला हुआ है ये एट बाई थ्री, फिर उसके बाद यहाँ पे आ गया बी और यहाँ से ये जो है ये आ गया एट, ठीक है। अब eight and eight by three ये दोनों क्या है, पैरेलली कनेक्टेड दिख रहे होंगे आपको, क्योंकि इसका पहला कैपेसिटर पहली प्लेट से और दूसरा दूसरी प्लेट से जुड़ा हुआ है, तो ये दोनों क्या है, पैरेलली कनेक्टेड है। तो यहाँ पे जब ये दोनों पैरेलल कनेक्टेड हैं तो ये क्या हो जाएगा, देखो आ, इसको एक का, ये एक काम करते हैं, यहाँ पे पहले इन दोनों को सॉल्व करते हैं। ये सीरीज में है, ये सीरीज में है तो ये हो जाएगा C four is equal to one into eight upon eight plus one, this is equal to eight upon nine, ठीक है। ये एट अपॉन नाइन हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा एट अपॉन नाइन। अब जो सर्किट बनेगा वो बनेगा ऐसा, this is eight upon three और this is eight upon nine और यहाँ पे है बी। ये दोनों अब पैरेलल कर, पैरेलली कनेक्टेड है, तो यहाँ पे आ गया C five is equal to, अगर आपको नहीं दिख रहा है सर्किट तो देख लीजिए एक बार, ये इस तरीके से कनेक्ट होगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, सी फाइव निकालेंगे, तो C five is equal to कितना हो जाएगा, ये जाएगा पैरेलल तो C three C eight upon three and eight upon nine, तो इसको हम सॉल्व करेंगे, नाइन आ गया और आठ तीन चौबीस प्लस आठ, तो आठ चार बारह यानी कि थर्टी टू और नौ, ठीक है। तो नाइन अपॉन और थर्टी टू अपॉन नाइन आ गया। तो अब ये सी के साथ में क्या होगा, सीरीज में कनेक्ट होगा। तो हम यहाँ पे अब लिखेंगे तो सी की वैल्यू कितनी है, तो सी इज इक्वल टू यहाँ पे आ जाएगा सी इंटू, तो लिख देते हैं थर्टी टू अपॉन नाइन, तो this will be C into thirty two upon nine upon C plus thirty two upon nine, और इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, वन दे रखी है, सी इक्विवेलेंट। तो ये हो जाएगा C plus thirty two upon nine is equal to thirty two C upon nine. Thirty two इसको इधर ले आते हैं तो ये हो जाएगा आपका thirty two upon nine is equal to thirty two C upon nine minus C, यानी कि thirty two minus nine into C upon nine. तो नाइन जब थर्टी टू में से माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री। तो this is twenty three upon nine C is equal to thirty two upon nine. तो नाइन से नाइन कैंसिल कर देते हैं, सी इज इक्वल टू आ गया थर्टी टू अपॉन ट्वेंटी। तो ये किसकी वैल्यू हो गई, ये सी की वैल्यू हो गई। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए देख लेते हैं, थर्टी टू अपॉन ट्वेंटी थ्री, यानी कि पहला वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। ओके, तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। इस टाइप का जब भी क्वेश्चन आएगा तो आप ऐसे ही सॉल्व करेंगे और आ, इस तरीके से आपको पहले पहचान करनी होगी कौन सा सीरीज़ में कौन सा पैरेलल है। सीरीज़ और पैरेलल का अगर आपको क्लियर हो गया तो आप आसानी से ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं।